Hello friends, welcome to my channel Sunil Salhan. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे बरगद के पेड़ के बोनसाई और पीपल के पेड़ के बोनसाई के बारे में। तो दोस्तों, मेरे पास ये दो बोनसाई है, एक बरगद का ये वाला और एक पीपल का। ये दोस्तों मेरे पास तीन साल से हैं, ये छोटे से पॉट में लगे हुए हैं और ये देखिए इनकी ग्रोथ, ये छोटा सा ही है और ऐसे लग रहा है ये बहुत पुराना दरख्त। बोनसाई की यही निशानी होती है, यही मतलब कि होता है कि ये छोटे से गमले में हमें दरख्त की जो मतलब कि होता है शेप देता है और दरख्त की तरह लगता है। तो दोस्तों पीपल के बारे में पहले बात करते हैं। ये पीपल का पौधा चौबीसों घंटे ही ऑक्सीजन देता रहता है और आजकल कोरोना के दौर में तो हमें बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत है। तो ये मेरे पास तीन साल से हैं और ये बस इतना इतना ही है और ये छोटे से पॉट में लगा है। और ये दूसरा जो है ये मेरे पास बरगद का बोनसाई है। ये भी दोस्तों दिन में बीस घंटे ऑक्सीजन देता है। मतलब कि पीपल और अपने बरगद के पेड़ हमें बहुत सी ऑक्सीजन देते हैं और बाकी हवा को भी प्योरीफाई करते हैं। और बाकी तो इसके जो आयुर्वेदिक फ़ायदे हैं बहुत सारे, अगर हम गिनाने लग जाएं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए हम उस पर नहीं जाते। और तो इस वीडियो का तो यही एक मकसद था कि मैं आपको अपने ये दोनों बोनसाई दिखा सकूं। पहले भी इसके ऊपर मैं वीडियो बनाना चाहता था मगर किसी कारण मैं नहीं बना पाया। तो ये मेरे दोनों ही बोनसाई पड़े हैं, ये मैंने मार्केट से ही ख़रीदे थे, मैंने ख़ुद नहीं बनाए। तो यही मेरा मकसद था कि मैं आपके साथ इनको शेयर करूं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो कैसी है, ताकि मैं और अच्छी वीडियो आपके पास लेके आ सकूं। तो ये रहे मेरे दोनों ही बोनसाई, देख सकते हैं आप। दोस्तों आजकल के दौर में तो हमें ऑक्सीजन की बहुत ज़रूरत है, इसलिए ये दोनों पेड़ हमें लगाने चाहिए। तब।